नमस्कार, आप देख रहे हैं Face2Face. और अगर बात करें हम भारत और पाकिस्तान के संदर्भ की, तो हालिया दिनों में जिस तरह के सिचुएशन, जिस तरह की स्थिति दोनों देशों के बीच बनी है, ऐसे में पाकिस्तान से केवल नफरत की उम्मीद होती है भारत के लिए, लेकिन वहीं से अगर कुछ आवाज़ें ये निकलें जो प्रधानमंत्री मोदी के सपोर्ट में हो, प्रधानमंत्री मोदी की प्रशंसा के लिए हो, तो जाहिर सी बात है कि आश्चर्य होगा। लेकिन ये आवाज़ें कहाँ से आ रही हैं, ये जानना भी हमारे लिए ज़रूरी है। ये आवाज़ें पाकिस्तान की ज़मीन से ही, लेकिन बलूचिस्तान प्रांत से आ रही हैं, जहां पर तमाम तरह की ज़्यादतियाँ हो रही हैं, तमाम तरह की तस्वीरें हमारे सामने आ रही हैं और वहाँ के लोग किस तरह से भारत का सपोर्ट चाह रहे हैं, इसमें कोई शक नहीं। बलूचिस्तान की ही ख़ास स्थिति पर आज बात करने के लिए हमारे साथ बेहद ख़ास मेहमान जुड़ रही हैं Naela Quadri Baloch, जो कि बलूचिस्तान के आंदोलन को बहुत ही आगे बढ़ाने में सबसे ज़्यादा सहयोग कर रही हैं और एक अलग अंदाज में इस आंदोलन को बढ़ा रही हैं। बहुत बहुत शुक्रिया नायला जी Face2Face में आपका एपीएन पर। सबसे पहले आपसे मैं यही पूछना चाहूँगी कि किस उम्मीद में आप भारत में हैं?
भारत की जनता, भारत की गवर्नमेंट, भारत की सिविल सोसाइटी सबसे जो उम्मीद लेकर आए हैं वो है Baloch exile government in India, और उसके लिए आ, हम चाहते हैं कि आ, मोदी जी की जो गवर्नमेंट है एक स्ट्रॉन्ग गवर्नमेंट है, और ये सिर्फ जनता पार्टी नहीं बल्कि इंडिया की जितनी पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं हम उन सब की सपोर्ट भी चाहते हैं कि आपके आपस में तो एक डेमोक्रेटिक सिस्टम में रहता है और ये डेमोक्रेसी का हिस्सा है कि इसमें आप लोग आपस में कंपटीशन में रहते हैं, that that's fine, लेकिन इंडिया की जो नेशनल इंटरेस्ट है उस पर सारी पॉलिटिकल पार्टीज़ को एक होके आज मोदी जी के हाथ मजबूत करने चाहिए।
जी। जी। हम्म। जी।
और वो है आ, उनका जो स्टैंड है बलूचिस्तान के लिए, आ, उस पर अगर आप सबके सब मोदी जी का साथ देंगे उसका सबसे बड़ा फ़ायदा खुद इंडिया के लोगों को होगा।
जी।
तो हम ये चाहते हैं कि इस फ़ायदे को इंडिया भी हासिल करे, लेकिन बलूचिस्तान की जो एग्जाइल गवर्नमेंट है उसका ये वो वक्त है कि हम इसके लिए काम शुरू करें।
हम्म हम्म। जी।
इंडिया की अगर हमें इंडियन गवर्नमेंट की, इंडिया के लोगों ने तो हमें कंसेंट दे दिया है, वो हमारे साथ हैं, लेकिन इंडिया की गवर्नमेंट से हमें चाहिए कंसेंट चाहिए, और हम चाहते हैं कि ये जो एग्जाइल गवर्नमेंट है
जी। जी। उसका सपोर्ट आप चाहती हैं कि भारत करे, लेकिन जी इस पे भी हम लोग बात करें।
और वो कैसी हो
लेकिन नायला जी, किस तरह से आपको उम्मीद जग गई मोदी को लेकर कि मोदी इसमें आपका सपोर्ट करेंगे? क्या आपकी कोई व्यक्तिगत तौर पर मोदी जी से बात हुई या उनके जो, उनका जो खेमा है उसमें किसी से बात हुई, आपने अपनी बात को समझाया और इस, इस वजह से वो सपोर्ट के लिए आगे आए, या फिर ये कि एक अचानक से आपको मिला सहयोग है?
नहीं, अचानक नहीं है, अचानक बिल्कुल नहीं है।
जी।
इस पे हमने बहुत मेहनत की है और गुज़िश्ता चार साल से कई बार मैं इंडिया आई हूँ और दोस्तों से मिलती रही हूँ, लॉबी की है।
हम्म हम्म। हम्म
मेरे अलावा भी लोग लॉबी कर रहे हैं, पूरी दुनिया में बलोच लॉबी कर रहे हैं।
हम्म
और इंडिया के जितने थिंक टैंक्स हैं जो डिफेंस के लिए स्ट्रैटेजी बनाते हैं, जो गवर्नमेंट के लिए स्ट्रैटेजी बनाते हैं, उनके साथ प्रेजेंटेशंस मैंने दी और फिर उनके बहुत से ऐसे क्वेश्चंस थे जो बहुत टेक्निकल थे, उनको क्लियर किया।
हम्म जी। जैसे किस तरह किस तरह के क्वेश्चंस थे और क्या आप संघ के लोगों से भी मिली?
संघ से भी आ, मिले और बहुत प्यार मिला।
जी जी
इंद्रेश जी हैं जिन्होंने मुझे वो शिवाजी की तलवार गिफ्ट की और चादर गिफ्ट की।
जी जी
हम बलोचों में तो अगर कोई आपको चादर तोहफे में देता है तो ये बहुत बड़ी इज्जत होती है।
हम्म
और इसके साथ रेशमा सिंह हैं, सरला दीदी हैं जो फैंस के लिए भी काम करते हैं, बीजेपी के लिए काम करते हैं।
जी हम्म हम्म
इसके साथ साथ और मुस्लिम राष्ट्रीय मंच है, उनके लोगों से मुलाकात हुई।
हम्म हम्म
इसके अलावा भी मुस्लिम कम्युनिटीज़ हैं, उनके साथ भी मेरी काफ़ी अच्छी चली बात चली।
राम माधव और डोभाल साहब या शरद डोभाल से कोई बात हुई? आपने उनको अपना प्रेजेंटेशन दिया, समझाने की कोशिश की?
जी, एक थिंक टैंक है जिसमें इंडिया फाउंडेशन, जहाँ पे मेरी प्रेजेंटेशन थी, तो वहाँ पे ये सब लोग थे।
जी, शरद डोभाल, जी जी। हम्म हम्म।
जी,
तो किस तरह के जो जाहिर सी बात है कि बहुत आसानी से ये सारी बातें नहीं समझा पाई होंगी आप, बहुत तरह के सवालात होंगे उनके मन में, क्योंकि एक बहुत बड़े बड़ा इशू है ये और उस उसको लेके भारत के मन में बहुत सारे संशय भी होंगे, बहुत सारे उसको लेके कंफ्यूजन भी होगा। किस तरह के जो मुश्किल सवाल थे आपके सामने रखे गए?
एक सवाल तो ये रखा गया कि आप लोग अगर आज़ाद हो जाएं तो ये जो पाकिस्तान बच जाएगा ये तो हमारे गले पड़ जाएगा, और इसमें जो ये आ, सारा टेरर है तो वो टेरर हम तो इंडिया में नहीं चाहते।
हम्म हम्म जी। हम्म हम्म जी।
तो मैंने कहा कि देखें, ये तो अगर गार्बेज है भी तो आप ही का है।
हम्म
आपने नेहरू जी और जिन्ना जी ने मिलके, जिन्ना को तो हम जी नहीं कहेंगे, मिलके ये गार्बेज जो है वो हमारे गले क्यों डाला?
जी। जी।
तो ये आपका कचरा है, आप संभालो। एक दूसरी बात यह है कि हम इसके लिए एक रास्ता निकाल सकते हैं।
जी। हम्म
यानी पाकिस्तान में जितनी नेशंस रहती हैं उनमें से कोई भी नहीं रहना चाहता।
हम्म
बलोच उनके साथ नहीं रहना चाहते, सिंधी नहीं रहना चाहते, सराइकी नहीं रहना चाहते, पख्तून नहीं रहना चाहते।
हम्म हम्म
तो ये सारी कौमें जब वहाँ अपनी आज़ादी लेती हैं तो जो रह जाएंगे वो ढाई डिस्ट्रिक्ट रह जाएंगे, लाहौर और सियालकोट और गुजरांवाला ये रह जाएंगे।
हम्म जी जी हम्म हम्म हम्म
इनको रहने दें, इनको पाकिस्तान रहने दें, यही पाकिस्तान है।
हम्म
जो है पाकिस्तान वो तो यही है ना, बचा खुचा, उसे रहने दें।
जी बिल्कुल जी। हम्म
फिर वो उ, उ, आपके आतंक फैलाने के तो वो काबिल नहीं रहेंगे, और इनका जब ये हलवा बंद हो जाएगा तो इनको वो जो कुछ याद आता रहता है कि आपने मज़हब को इस्तेमाल करके लोगों के गले काटने हैं, मज़हब का इस्तेमाल करके लोगों के, लोगों से, माओ से उनके बच्चे छीनने, वो सब भूल जाएंगे।
हम्म हम्म
तो फिर इनको अपनी जगह औकात याद आ जाएगी।
हम्म हम्म। जी।
तो लेट्स
लेकिन इतना आसान भी नहीं है नायला जी, जिस तरह से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर दबाव बढ़ रहा है, खासकर भारत की यदि हम बात करें, जाहिर सी बात है कि भारत, आपको इसमें कोई शक नहीं कि भारत की जो इस वक्त आ, सरकार है वो आपको बिल्कुल सपोर्ट करना चाहती है। यही वजह है कि यूएन में भी बलूचिस्तान पहली बार उठा ये मसला और सुषमा जी ने भी उठाया। आ, लेकिन जिस तरह से चीन का पूरा इंटरेस्ट बलूचिस्तान में है और पाकिस्तान, चीन और ईरान मिलकर एक नया गठबंधन तक करने को तैयार हो गए।
भारत को कहीं डरने की ज़रूरत नहीं है।
हम्म।
ईरान का जहाँ तक ताल्लुक है तो ईरान पर जितने सैंक्शंस लगे, ईरान की करेंसी इतनी गिर गई कि एक रोटी ख़रीदने के लिए उनको बोरी भर पैसे की ज़रूरत थी।
हम्म
तो अगर ईरान को किसी ने अब सहारा दिया है तो वो भारत है।
हम्म।
दूसरी बात यह है कि चीन की जो सारी इकॉनमी है वो डिपेंड करती है उन गुड्स पे या जो बलूचिस्तान से वो सोना चोरी करते रहे तीस साल, सिक्सटीन के जी गोल्ड पर डे, वो उसके अलावा अब वो चोरी बंद हो गई है क्योंकि जो बलोच नेशनल आर्मी है, जो बलोच फौज है, कौमी फौज है, जो सरमचार हैं, फ्रीडम फाइटर्स हैं, वो अलाउ ही नहीं करते किसी को कि वो बलूचिस्तान के रिसोर्सेज बाहर निकाल सके।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
तो अब वो जो सोना चोरी करते थे या जो, वो तो बंद हो गया है।
हम्म हम्म।
अब इनके पास जो है, जो अपनी गुड्स बेचते हैं, सबसे इनकी बड़ी मार्केट खुद इंडिया है।
हम्म।
इंडिया चीन के की प्रोडक्ट्स लेना बंद कर दे, अपनी प्रोडक्ट्स इस्तेमाल करो, जैसे वो खद्दर की मुहिम चली थी, बिल्कुल उसी तरह दुनिया में जितने मुल्क पाकिस्तान को के टेरर से, आतंक से नजात चाहते हैं, वो चीन की प्रोडक्ट्स लेना बंद कर दें, चीन एक हफ्ते में रास्ते पे आ जाएगा।
जी जी। हम्म। जी। लेकिन एक जो बलूचिस्तान के मद्देनज़र जो बहुत अहम है कि पाकिस्तान और चाइना जो इकोनॉमिक कॉरिडोर है उसका कितना फ़र्क पड़ेगा बलूचिस्तान पर?
जो सीपैक की आप बात कर रहे हो, सीपैक तो बनेगा ही नहीं।
जी।
जब बनेगा ही नहीं तो उसका इम्पैक्ट क्या होगा? सीपैक इसलिए नहीं बनेगा कि सीपैक बलोच की नस्ल ख़त्म करने की कीमत पे वो बनाना चाहते हैं।
हम्म।
अभी भी आप देखिए कि जिस दिन से इन्होंने ग्वादर मेगा प्रोजेक्ट की बात शुरू की, फिर वो चेंज हुआ सीपैक में, तब तक जो बलोचों पर जो इस ह्यूमन राइट्स वायलेशंस हमारी होती आ रही थी वो जेनोसाइड में बदल गई।
हम्म।
और इस सारे इलाके में जो वो जितना मैप है सारे सीपैक का, वहां से बलोचों को निकाल दिया गया है, बलोचों से उनका समंदर छीन लिया गया है, बलोचों से वो सारा वो सारे उनके गांव जला दिए गए हैं, बुलडोज कर दिए गए हैं।
हम्म।
आकर रुथलेसली पूरे के पूरे जो गांव थे उनमें हर जिंदा चीज को मार दिया गया, इंसानों को और कैटल को भी, जानवर, भेड़ें, गायें सब मार दी।
जी।
तो इस लेवल पे जो वो क्लींजिंग कर रहे हैं बलोच की।
एक और नायला जी जो सवाल है मेरा कि एकदम स्पष्ट तौर पे मैं आपसे पूछूं, बिल्कुल साफ गोई से अगर आप बताएं, आपने कहा है कि बलोच के आंदोलन के लिए भारत को बिल्कुल खुलकर सामने आना पड़ेगा। अगर आपकी जो मांग है वो साफ साफ तौर पर क्या ये है कि आंदोलन के साथ हैं, या ये है कि एग्जाइल गवर्नमेंट जो आप बनाना चाह रही हैं, आप बलोच के आंदोलन के तमाम नेता जो बनाना चाह रहे हैं उसके साथ भारत आए?
भारत से हम हम भारत पे कोई पाबंदी नहीं लगाना चाहते।
जी।
भारत जैसे चाहे हमें सपोर्ट करे, जो भारत के अपने मफाद में हो और जो हमारे मफाद में हो, जो Baloch लीडरशिप और भारत की लीडरशिप मिलके तय करे।
हम्म। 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 जी।
तो इसमें सब चीज़ें आती हैं।
हम्म हम्म।
इस वक्त जो हम एग्जाइल गवर्नमेंट की बात कर रहे हैं वो ऐसा माइलस्टोन है कि जो दुनिया भर में जो बिखरे हुए बलोच हैं, 40 मिलियन बलोच, वो इन सबको एक प्लेटफॉर्म पे लाने का प्रोग्राम है।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म। हम्म
और ये हम इसके लिए मैकेनिज्म डेवलप करें, हम इसके लिए कॉन्स्टिट्यूशन डेवलप करें, सारे बलोचों को ऑन पेज लाया जाए, ऑन बोर्ड लाया जाए और उसके लिए इनको फैसिलिटेट किया जाए, क्योंकि हमारे लोग बिखरे हुए हैं और उनके पास ज़्यादातर लोगों के पास या रिफ्यूजी स्टेटस है, वो ट्रैवल नहीं कर सकते, या उनके पास पाकिस्तानी पासपोर्ट है जिसको देखते ही वीज़ा देने से इंडियन एम्बेसी इनकार कर देती है।
हम्म। हम्म।
तो ये भी हमारी डिमांड है कि जब बलोच आपके पास आते हैं तो आप उनको एज अ Baloch डील करें, आप उनको एज अ पाकिस्तानी डील मत करें।
पाकिस्तानी Baloch आंदोलन के जो बड़े नेता हैं उनके आपस में ही फूट है। जैसे अभी हमने देखा ब्रह्मदाग बुगती साहब का एक बयान आया है कल ही कि नाइला कादरी जो है वो ऑफिशियल नेता नहीं है। ये फूट आपको लगता नहीं कि जिस लेवल पे आप ले जाना चाहती हैं इस आंदोलन को, उसमें बहुत बड़ा एक धक्का हो सकता है?
नहीं, नहीं हो सकता।
हम्म।
चाहे ब्राह्मदख बुगटी हों, चाहे हैरबियार मरी हों या मेहरान मरी हों, डॉक्टर अल्लाह नज़र हों, हम्मल हैदर हों, जितने भी Baloch नेता हैं, करीमा Baloch हैं, फरजाना मजीद हैं, वो सबके सब चाहते हैं कि गवर्नमेंट बने, ये सबके दिल की आवाज़ है।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
अब इसमें अगर कोई नंबर स्कोरिंग का प्रॉब्लम है तो इसमें यह है कि इसको ये देख लेना चाहिए कि आप हमारे नेशनल कॉज के लिए क्या ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
गवर्नमेंट बनाना तो बहुत ज़रूरी है।
हम्म।
अब इस गवर्नमेंट की मुखालफत है या गवर्नमेंट नाइला कादरी ना बनाए इसकी मुखालफत है, तो मेरे लिए तो भाई हैं और मेरे लिए अपने साथी हैं, मैं उन सबका एहतराम करती हूँ और मैं तवक्को रखती हूँ कि वो भी एहतराम करें, क्योंकि एहतराम दो तरफ से होता है।
जी। हम्म। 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 जी।
I am very assertive about because I am not a person, मैं एक फ़र्द नहीं हूँ, मैं अपने अपनी मिट्टी की आवाज़ हूँ।
hmm hmm. ji. हम्म हम्म। लेकिन क्यों ना आप आप एपीएन के साथ हैं, क्यों नहीं ये सबके सामने साफ ही कर दें कि अगर एग्जाइल गवर्नमेंट बनती है तो प्रधानमंत्री कौन होगा, उसका क्या शेप होगा, उसमें आपकी क्या अपनी भूमिका होगी?
मैं तो बाय यानी built in by nature I am very fit for opposition.
ji. जी।
मुझे तो हर वक्त क्रिटिसाइज करना है, लेकिन गवर्नमेंट देखें जो भी हो वो लोग बनाते हैं, वो बलोच कौम बनाएगी, वो एक कोई फर्द नहीं बना सकता, वो कोई ग्रुप नहीं बना सकता, और कोई भी इस वक्त इस पोजीशन में नहीं है कि वो कहे कि वो बलूचिस्तान को रिप्रेजेंट करता है।
जी।
बलोच कौम को कोई फर्द इस वक्त रिप्रेजेंट नहीं करता, कोई ग्रुप रिप्रेजेंट नहीं करता, बल्कि वो खून रिप्रेजेंट करता है जो बह रहा है, और वो औरतों की इस्मत है और इज्जत है वो रिप्रेजेंट करती है जो रेप सेल्स के अंदर बलोच औरतें तकलीफ में हैं इस वक्त।
लेकिन ये सामंजस्य शायद नहीं है, इसी वजह से यूएस जैसा जो एक बड़ा देश है जो कहा जाता है कि मानवाधिकार पे बहुत काम करता है, यूके जैसे तथाकथित मानवाधिकार के हामी देश हैं, ये तमाम देश आपके सपोर्ट में नहीं है और अभी भी बलोच आंदोलन को लेकर बहुत ज़्यादा गंभीर नहीं दिख रहे हैं।
बात इस तरह से हम देख रहे हैं कि जो बरतानिया है, बरतानिया से हमें ज़्यादा उम्मीदें नहीं हैं। उसकी वजह यह है कि बलूचिस्तान को टुकड़ों में तोड़कर कमज़ोर करके पाकिस्तान को यहाँ तक ला कर कि बलूचिस्तान पर हमला करें और कब्जा करें, इस सब में बरतानिया शामिल है। और 48 में जब पाकिस्तान आर्मी ने बलूचिस्तान पर हमला किया था तो उस वक्त पाकिस्तान आर्मी बरतानिया की कमांड में थी,
हम्म हम्म।
तो बरतानिया से तो हमें कोई तवक्को नहीं है लेकिन अमेरिका का जो सिलसिला है, अमेरिका में की कांग्रेस में बिल पेश हुआ बलूचिस्तान की आज़ादी के लिए।
जी।
कांग्रेशनल एक कमेटी है जो बता रही है कि नब्बे दिन के अंदर अंदर वो पाकिस्तान के बारे में या तो अमेरिका की गवर्नमेंट ये साबित करे कि वो टेरर का जो है नहीं है या फिर उसको करें तो वो तो सैंक्शन लग सकते हैं।
आतंकी देश नहीं है, या फिर उसको घोषित करे। जी।
यूरोपियन यूनियन का आपने स्टेटमेंट देखा होगा कि अगर पा, पाकिस्तान ने बलूचिस्तान पर एट्रॉसिटीज़ बंद ना की तो ये ह्यूमन राइट्स वायलेशंस की वजह से पाकिस्तान पे सैंक्शंस लग सकते हैं। तो पाकिस्तान तो अब सैंक्शंस की तरफ जा रहा है।
जी।
तो इसमें यह है कि इंटरनेशनल कम्युनिटी की तरफ से सपोर्ट है, आ, लेकिन इसमें यह कि हमारा जो जो हमारी बलोच मूवमेंट है तो ये 40 लाख लोगों की इस कौम को ऑन बोर्ड लाना चाहिए। और हम जब कहते हैं कि हमारे पासपोर्ट में या हमें जो बलोच ट्रैवल डॉक्यूमेंट या बलोच पासपोर्ट की ज़रूरत है, वो हम इसीलिए कहते हैं कि हमारी कम्युनिकेशन में बहुत प्रॉब्लम्स हैं, हमारे बहुत से लोग ट्रैवल नहीं कर पाते, एक दूसरे से मिल नहीं सकते।
जी। किस तरह की सही तस्वीर है आपके ज़बान से मैं ज़रूर सुनना चाहूँगी कि आखिर वहाँ पर किस तरह से कानून का और मानवाधिकार का मजाक उड़ाया जा रहा है।
वहाँ कोई कानून नहीं है। वहाँ पे सिचुएशन ये है कि जो बेरोज़गार पाकिस्तानी हैं उनको भर्ती करके बलूचिस्तान भेजा जाता है। ये असल में एक ऑक्यूपाइड टेरिटरी पर लूट मार के लिए आते हैं, तो ये सबसे पहले हमारे घरों से वैल्यूएबल चीज़ें चोरी करते हैं, उठा लेते हैं। उसके बाद मेरे घर पे जब इन्होंने छापा मारा तो जो सिगरेट थे वो भी चोरी कर लिए।
हम्म।
वो ईद के लिए जो ड्राई फ्रूट्स वगैरह होते हैं वो भी चोरी कर लिए। तो ये इस तरह से चोरी करने आते हैं।
हम्म हम्म।
मोबाइल फोन्स, लैपटॉप्स, ज्वेलरी, ये सब चीज़ें, पैसे, कैश सब चोरी कर लेते हैं। उसके बाद सेकंड काम ये करते हैं, औरतों को उठा लेते हैं, एबडक्ट कर लेते हैं, ले जाते हैं। और बाकी जो जिंदा चीज़ें मर्दों को कत्लेआम करते हैं और उनमें से जिस पे शक हो के कोई इन्फॉर्मेशन मिल सकती है उन्हें भी एबडक्ट कर लेते हैं। फिर उनकी म्यूटिलेटेड बॉडीज मिलती हैं जिसमें ऑर्गन्स नहीं होते और जिन पे लिखा होता है पाकिस्तान जिंदाबाद, कार्व किया होता है खंजर से। और ऐसा भी हुआ है कि घर जलाए हैं और उस जलती हुई आग में माँ की गोद से बच्चे छीन के उस आग में फेंके हैं। तो इस लेवल की एट्रॉसिटीज हैं जो ये कर रहे हैं। ऑर्गन ट्रेड ये कर रहे हैं, केमिकल वेपन्स ये यूज कर रहे हैं, न्यूक्लियर एडवेंचर हमारी ज़मीन पे ये कर रहे हैं, न्यूक्लियर वेपन्स इन्होंने बलूचिस्तान के पहाड़ों में छुपाए हुए हैं।
जब आप केमिकल वेपन और न्यूक्लियर वेपन की बात कर रही हैं, आ, क्या उसके आ, कुछ एग्जांपल्स हैं या कुछ आपके प्रूफ्स हैं जिस पे जिसके आधार पर आप कह रही हैं कि पाकिस्तान केमिकल वेपन्स और न्यूक्लियर वेपन्स वहाँ पे यूज करने की कोशिश करते हैं?
हमारे हमारे पास तो जो न्यूक्लियर वेपन्स इन्होंने यूज़ किए, जो टेस्ट किए इन्होंने, चाइना के न्यूक्लियर टेस्ट थे, जो पाकिस्तान तो प्रॉक्सी है, लेकिन उसके बाद जिस तरह से कैंसर फैला, छह साल वहाँ बारिश नहीं हुई और उसके बाद जिस तरीके से वहाँ पे डेथ हुई, 90 परसेंट कैटल वाइल्ड लाइफ मर गई बलूचिस्तान में उस छह साल के ड्राउट के बाद। और जिस तरीके से अब भी अजीब अजीब बीमारियां हैं, जो कैंसर की अजीब अजीब किस्में हैं जो वहाँ पे पल रही हैं, इसके साथ जो केमिकल वेपन्स इन्होंने इस्तेमाल किए हैं वो डेड बॉडीज हैं, वो डेड बॉडीज हैं जिनको पहचाना नहीं जा सकता, वो केमिकल से गली हुई हैं। पानी में ये पानी के जो सरफेस वाटर है जो ज़्यादातर बलूचिस्तान में यूज़ होता है, उस पर ये केमिकल डाल देते हैं और जो उसको पीता है वो मर जाता है।
जब आप लोगों ने आंदोलन शुरू किया तो ज़रूरी है घर में पहले सपोर्ट मिले। पाकिस्तान के जो बुद्धिजीवी हैं, जो इंटेलिजेंसिया है, जो लीगल लोग हैं, उन लोगों से आपने सपोर्ट क्यों नहीं मांगी इस पूरे आंदोलन के लिए?
इसलिए कि वो हमारा घर नहीं है।
जी।
एक दूसरी बात यह है कि जो पाकिस्तान है वो मुल्क बनते हैं, फ़ौज बनती है मुल्क के लिए, पाकिस्तान बना है फ़ौज के लिए। पाकिस्तान में कोई इदारा नहीं है, सिविल सोसाइटी नाम की, मीडिया, जुडिशरी, पार्लियामेंट, एडमिनिस्ट्रेशन कुछ भी वहाँ एग्जिस्ट नहीं करता। वहाँ सिर्फ फ़ौज एग्जिस्ट करती है।
हम्म।
फ़ौज की अपने उनकी इंडस्ट्री है, वो उनका जहाँ चाहते हैं वो उसको सरकारी ज़मीन बना के किसी भी अच्छी से अच्छी ज़मीन पे आके वो अपना नेवल बेस और बहरिया टाउन और ये वो सब बना के ज़मीनों पे कब्जा कर लेते हैं लोगों की। तो वहाँ पे जो सिविल सोसाइटी है वो बराए नाम है, सो कॉल्ड है।
हम्म। कोई मानवाधिकार के लिए बात करने वाला दरअसल पाकिस्तान में कोई है ही नहीं।
कोई नहीं है। एक एक सबीन महमूद हैं जिन्हें मैं बिल्कुल याद करना चाहूँगी।
जी।
सबीन महमूद एक बहुत ही प्यारी खातून थी और सिविल सोसाइटी से उन्होंने कोशिश की कि Baloch मिसिंग पर्सनस पे थोड़ी सी टॉक शुरू की जाए तो उनका मर्डर कर दिया गया।
पाकिस्तान के साथ जो लड़ाई है आपकी, उसमें भारत का सपोर्ट आप चाह रही हैं। भारत और पाकिस्तान के बीच कश्मीर का एक बड़ा मुद्दा है। कश्मीर और बलूचिस्तान को कैसे जोड़ सकते हैं हम लोग?
मेरी रिक्वेस्ट है कि कश्मीर और बलूचिस्तान को बिल्कुल ना जोड़ें, इसलिए कि कश्मीर हिंदुस्तान का हिस्सा रहा है, बल्तिस्तान, गिलगित हिंदुस्तान का हिस्सा रहा है और हिंदुस्तान का ये अधिकार है, हक है कि वो अपनी ज़मीन वापस ले।
हम्म। जी। हम्म। हम्म।
हिंदुस्तान का ये भी हक है कि उसके, चूंकि वो इस ख़ित्ते की सबसे बड़ी क़ुव्वत है, उसका ये हक है कि इस ख़ित्ते में जहाँ इतनी जेनोसाइड उसके बिल्कुल साथ हो रही है, वो उसको कंट्रोल करने के लिए अपना एक मॉरल रोल प्ले करे।
हम्म। हम्म। जी।
इसके साथ साथ हिंदुस्तान को बलूचिस्तान को कश्मीर से बिल्कुल हट के देखना चाहिए।
हम्म।
बलूचिस्तान की मूवमेंट आज़ादी की जितनी तेज़ होगी, इंडिया को उतना पाकिस्तान के आतंक से निजात मिलेगी, क्योंकि पाकिस्तान की जो सारी तवज्जो है वो बिखर जाएगी।
हम्म। राहिल शरीफ और शरीफ के बीच मनमुटाव से कितना फायदा होगा बलूचिस्तान को?
देखें, जो दो शरीफ हैं उनमें से एक भी शरीफ नहीं है, वो दोनों का जो टकराव है,
हम्म। हम्म। हम्म।
इससे पहले भी मुशर्रफ ने इनकी गवर्नमेंट ख़त्म की थी, तो आपने देखा होगा कि इनकी लोगों में इतनी हैसियत है कि एक पाकिस्तानी सड़क पर नहीं आया प्रोटेस्ट के लिए।
जी। हम्म। हम्म।
जब इन्होंने बलूचिस्तान की गवर्नमेंट को ख़त्म किया था सेवेंटी टू में, सेवेंटी थ्री में, तो आपने देखा कि हम उसके बाद कितने साल लड़े, हम सब पहाड़ों पे चले गए, हम लड़े और हमने पच्चीस हज़ार Baloch कुर्बान किए।
जी। हम्म।
तो आप ये देखें कि इनकी तो कोई अपने लोगों में रूट्स ही नहीं है।
हम्म।
फौज ने इनको लेबोरेटरीज में पॉलिटिशियन बनाया है, तो फौज को पता है इनकी हैसियत क्या है।
हम्म। हम्म। लेकिन भारत ने जिस तरह से आप लोग को सपोर्ट किया है, शायद ये वजह है कि अभी हालिया तस्वीरों में कुछ तस्वीरें बलूचिस्तान की ज़मीन पर ये भी देखी जिसमें भगवे झंडे लहरा रहे थे। ये मोदी जी का असर है या भारत से प्यार है बलूचिस्तान का?
भारत से बलूचिस्तान का प्यार तो बहुत पुराना है और आप ये देखें कि जब क्रिकेट मैच जीतती है भारत की टीम तो बलूचिस्तान में हमारे बच्चे म्यूज़िक बनाते हैं और मिठाइयाँ बांटते हैं।
हम्म। हम्म।
फिर इस बात पर भी Baloch नौजवानों को पाकिस्तान फ़ौज उठा के ले गई और उनकी डेड बॉडीज़ फेंकी गई।
हम्म।
तो भगवा जो झंडे आप बात कर रहे हैं वो एक तरह से शुक्रिया है मोदी जी का।
हम्म। हम्म। हम्म।
और मोदी जी सिर्फ बलोचों के लिए एक हीरो नहीं बने, वो तो अब दुनिया की अप्रेस्ड नेशंस के हीरो हो गए हैं।
हम्म।
तो उसमें ये कि जो ये रंग है, जोगिया रंग जिसे कहते हैं, ये सूफ़ी रंग है और इस सूफ़ी रंग से बलूचिस्तान की जो आ, के लोग हैं वो बुनियादी सूफ़ी हैं।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
आ, वो हम मजहबी इंतहा पसंद लोग कभी नहीं रहे।
ऐसे में भगवा रंग तो लहराना ही था। भारत की जब आप बात कर रही हैं नायला जी, और आप ऐसे मौके पर भारत में हैं जब भारत में एक अलग तरह की बहस शुरू हो गई है, खासकर मुस्लिमों को लेकर। भारत के लॉ कमीशन ने यूनिफॉर्म सिविल कोड लागू करने के लिए किस तरह से लागू किया जाए इसके लिए राय शुमारी मांगी है, जिसको यहाँ के मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड बिल्कुल विरोध कर रहे हैं और ये कह रहे हैं कि मोदी जी का ये गलत कदम है। इसी मुद्दे में एक ट्रिपल तलाक का मसला भी है। क्या लगता है आपको कि ऐसे में इस हालात को कैसे सुधारा जाए?
जो इंटरप्रिटेशन है, जो तशरीह है तलाक के मसले की, उसको बहुत बारीकी से देखना चाहिए।
हम्म। हम्म।
तलाक का हक औरत को भी है इस्लाम में, और ये जो जैसे दो लोग मिलके या दो ख़ानदान मिलके एक रिश्ता बनाते हैं, उसके ख़त्म होने की भी एक बुनियाद होती है।
हम्म। हम्म।
ये ये जो तरीका किया गया है कि उसके बाद औरत को कोई राइट्स नहीं है, ये ऐसा बिल्कुल नहीं है।
हम्म।
जो इंडिया के मुसलमान हैं, मेरा उनको मैसेज है आपके प्रोग्राम के थ्रू कि आप अपने आप को हिंदुस्तान की मिट्टी के साथ जोड़ो, क्योंकि आप इस मिट्टी से पैदा हो।
हम्म। हम्म।
ये मिट्टी आपकी इज़्ज़त है और आपको सबसे ज़्यादा नेशनलिस्ट होने की ज़रूरत है। अगर आप हिंदुस्तान में रहते हैं और आपकी आंखें और आपका दिल कहीं और है, तो ये एक दोगली ज़िंदगी हो जाती है जो आपको हिंदुस्तानी होने से रोकती है।
जी। हम्म।
जब आप एक हिंदुस्तानी मुकम्मल नहीं होगे तो आपकी इस से जज्बात से हमेशा पाकिस्तान ने फ़ायदा उठाया है।
हम्म। जी, और ये बहुत बड़ी वजह रही है हिंदुस्तान के अंदर एक बहुत बड़ा डर रहा है।
आप अंदाज़ा लगाएं कि पाकिस्तान से आप कैसे किसी मुसलमान को तवक्को हो सकती है।
जी। हम्म।
यानी दुनिया में जितने मुसलमानों का कत्ल किया गया है वो सबसे ज़्यादा पाकिस्तान ने किया है।
हम्म। हम्म।
यानी करोड़ के करीब मुसलमान पाकिस्तान ने अब तक मार चुका है, कत्ल कर चुका है, अफगानिस्तान में, बांग्लादेश में, बलूचिस्तान में, फ़लस्तीन में।
हम्म।
आप अंदाज़ा लगाओ जो मुसलमानों का सबसे बड़ा कातिल है वो आपका कैसे वो हो सकता है?
हम्म। हमराह कैसे हो सकता है, हमदर्द कैसे हो सकता है?
नहीं हो सकता।
बिल्कुल।
और फिर ये मुसलमान ख़वातीन को बेआबरू करना, ये पाकिस्तानी फ़ौज की हिस्ट्री है।
हम्म। पाकिस्तान ये कहता है कि बलूचिस्तान में जो लोग भी वहां आंदोलन करते हैं ये लोग रॉ के एजेंट हैं।
अगर ये सिचुएशन वाकई होती तो बलूचिस्तान कई दहाइयों पहले आज़ाद हो चुका होता।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो इसमें यह है कि ये एक तरह से ऐसा इल्ज़ाम है जो कहीं साबित नहीं हो सकता।
हम्म।
इसलिए साबित नहीं हो सकता कि ये हकीकत नहीं है।
हम्म।
हमें पता है ना, हम जो तहरीक चला रहे हैं, हम जो स्ट्रगल कर रहे हैं और नस्ल दर नस्ल कर रहे हैं, तो उसमें हमने ना कभी रॉ देखी, ना हमें आ, हमें सिर्फ रॉ का नाम हमने सीखा कहाँ से पता है?
हम्म। हम्म। हम्म।
बलोच को जब टॉर्चर करते हैं तो उसको तोड़ना इतना आसान नहीं है ना।
हम्म।
तो वो फिर जब ये चिढ़ जाते थे फौजी पाकिस्तानी, तो वो कहते थे रॉ, इसराइल, केबी, ये तीन लफ्ज़ हैं जो वो बलोच को कहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
रॉ तो अभी तक भी नहीं है, फर्स्ट टाइम है कि इंडिया की गवर्नमेंट ने एक लीगल तरीके से एक स्टेप उठाया है, लेकिन रॉ की इन्वॉल्वमेंट बलोचिस्तान की मूवमेंट में ना कभी रही है अभी तक, बिलकतअन भी नहीं रही।
जी।
ये तो ऑन रिकॉर्ड चीज़ है।
अमेरिका में गवर्नमेंट बदलने वाली है नायला जी, बहुत अहम होगा अमेरिका का साथ भी कहीं ना कहीं इस आंदोलन के लिए, और भारत भी चाहेगा कि अमेरिका साथ में आए। आ, क्या आप लोगों की भी कोई रणनीति है खास?
अमेरिका के लोग अपना अपने लिए जिसको भी चुनते हैं, जिस पार्टी को चुनते हैं, जिस कैंडिडेट को चुनते हैं, हम उसका एहतराम करते हैं। लेकिन ये कि हमारी जो लॉबी है वो जो भी आए पहले से भी जारी है और उसके बाद भी जारी रहेगी। और जो सबसे बड़े दो इशू हैं, एक टेरर जिस पे अमेरिका रिफ्यूज़ नहीं कर सकता, और दूसरा ह्यूमन राइट्स वायलेशंस, जेनोसाइड, जो अमेरिका के लोग जिस पे जिनका अभी भी बहुत कंसेंसस बन रहा है बलूचों के ऊपर जो जेनोसाइड हो रहा है, यूरोप के लोगों का बन रहा है।
आईएसआई के चुंगल से बचना आसान नहीं रहा होगा।
कई दफ़ा ऐसा हुआ कि छापा पड़ा घर पे और दीवार कूद के निकलना पड़ा। पाँच साल बलूचिस्तान में मैं अंडरग्राउंड थी और मेरे बच्चे बेचारे वो कहीं यहाँ छुपाओ वहाँ छुपाओ, एजुकेशन उनकी ख़राब हो गई। फिर ये कि लोगों ने हम हमको बुलाना छोड़ दिया कि जैसे ही इनको बुलाओ इनके पीछे फौज आती है। जिस दिन फैसला हुआ कि अब अब और नहीं रह सकते, वो ऐसा दिन था कि मेरी माँ हार्ट पेशेंट थी और उनकी हार्ट में बहुत स्वेलिंग थी और वो डेथ बेड पे थी, और मैं उनके पास पहुंची और छुप के कहीं से, तो पता चला कि हंड्रेड मीटर का जो रेडियस है वो आर्मी के घेरे में आ गया है। तो मैं अपनी माँ को वो जो गुड बाय है वो भी नहीं कह सकी। मैं जब निकल रही थी उन्होंने चेक भी किया, लेकिन उनको अंदाज़ा भी नहीं था कि जिसके लिए वो इतना करके आए हैं वो ऐसे इनके बीच में से निकल जाए।
जी। आप लेखिका भी हैं, कविताएं भी लिखती हैं। बलूच लोगों के दर्द पे अगर आप कुछ दो शब्द कहना चाहें अपनी खास ज़बान में।
गोमा ब्या मनी गो बेबे मा गुशमना मारो गोम बेबे।
गोडगार गोडगार भी चो आसमां, शपो रोच द्राए मौसमा चो डगार भी चो चो गोंडगार भी चो आसमां। ब्या कायनातानी सैला ब्या, नोके जहानानी सैला ब्या, गोमा ब्या गोमा बिबे।
इसको उर्दू में कैसे ट्रांसलेट करेंगे? ज़रूरी है सब लोगों को समझना।
आ, कह रहे कह रही हूँ कि मेरे साथ आओ और मेरे साथ रहो, मुझे मत कहो कि मत जाओ गुम हो जाओगी, मेरे साथ रहो और मेरे साथ चलो। जैसे ज़मीन के साथ आसमान रहता है हर मौसम में, रात भी और दिन भी। आओ कायनातों की सैर पे चलते हैं, नए जहानों की सैर पे चलते हैं।
जी हाँ, नए जहान बसाना चाहते हैं बलूचिस्तान के लोग और नाइला कादरी जैसे तमाम आंदोलनकारी जो हैं वो उनके इस इन सपनों को पूरा करने में लगे हुए हैं। बहुत बहुत शुक्रिया Naila ji, face to face में एपीएन में आप आई और इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका। और आप देख रहे हैं एपीएन, आगे खबरों का सिलसिला जारी है, देखते रहिए।